हेलो फ्रेंड नाय व्लॉग में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं कि आप लोग मनाली से एमाचल तूरिजन की बस से मनाली टू तुरुलुकिनाथ मंदिर और साथी साथ दूसरा है मनाली टू बारलाचा पास केलाओं होते हुए कैसे ज हुए व्लुकिनाथ मंदिर के लिए दो अलग अलग बसें चलती है मनाली से तूरिजनाथ मंदिर की दोरी सौव किलो मीटर और मनाली से वारलाचा पास के दूरी 144 किलोमीटर हैं अगर आप हिमाचल टूरिज्म की बसस से मनाली टू बारलाचा और मनाली टू तु लोकीनाथ दो अलग अलग रूटरों पर हिमाचल टूरिज्म की टूर पैकेज बसस चलती है यदि उसे गूमना चाहते हैं तो मनाली के मॉल रोड पर ही इस्तित है हिमाचल टूरिज्म का आफिस यहां पर आकर आप टिकट बुक कर सकते हैं दो अलग अलग जगों के लिए यह हिमाचल टूरिज्म का आफिस है मनाली मॉल रोड पर ही इस्तित है तो यहां पर आकर आप आफ लाइन टिकट ले सकते हैं ऑनलाइन टिकट अभी अविलेबल न 900 रुपीज जिसमें बस मनाली से सोलांग वैली अटल टरनल सीशू के लांग होते हुए बारा लाचा पास के लिए सुबह चलती है छे बजे और इन सारे प्लेसेस को कवर करते हुए वापस आ जाती है सामके आठ बजे मनाली के बस स्टेंड में दूसरा है मनाली से त्रिलोकिनाथ टूर पैकेज बाई हिमाचल टूरिजन बसेस इसका भी किराया पर परसन का 900 रुपीज है और यह कवर करती है मनाली सुलांग वैली अटल टरनल सीशू टांडी होते हुए त्रिलोकिनाथ उदैपूर होते हुए वापस भी यह सामके आठ बजे मनाली के इस बस स्टेंड पर वापस आ जाती है इन दो अलग अलग टूर पैकेज को बुक करने के लिए आपको हिमाचल टूरिजन के ऑफिस माल रोट पर जाना पड़ेगा और वहीं से ऑफलाइन टिकट बुक होती है ऑनलाइन टिकट अभी एविलेबल नहीं है और उसी बस स्टेंड में आपको सुबह-सुबह आना पड़ेगा सुबह के छे बजे जब भी टाइम दिया जाएगा टिकट बुक करेंगे तो वह टाइम बता देंगे और यहीं पर हिमाचल टूरिजन की बसेस खड़ी रहती है तो यह हैं हिमाचल टूरिजन की बसेस तो यही आप यह बसेश टू बाई टू होती है और काफी कंस्टेबल होती है तो आसानी से आप इस बसेश में जा सकते हो और घूम कर आ सकते हो तो हिमाचल तूरिज्ब की इस टूर पैकेज में आप सुलांग वैली अटल टरनल सीशू बारलाचा पास और साती साथ तूरलो की नात मंदिर भी घूम सकते हो आई होप आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आया होगा इसे लाइक और सेयर जरूर करें अपने फ्रेंड और फैमिली के बीच में